नमस्कार दोस्तों बाबा आयर्वेता में आपका स्वागत है दोस्तों आज मैं किसी जडी बुट्टी की जानकारी आपको नहीं दूँगा आज मैं आपको इस दवा की थोड़ी जानकारी देना चाहूँगा दोस्तों यहां दवा है गोख्रु योग जो अपितल की पराथ में आप दवा देखते हैं यहां है गोख्रु योग गोख्रु योग मैं स्वैम त्यार करता हूँ जड़ी भूटिया कूटपीश के ओखली में हम ग्राइंडर का प्रियोग नहीं करते हैं ताकि जो जड़ी भूटिया होती हैं उनकी सुद्धता बनी रहे इसलिए और प्लेस्टिक वगरा सपर्स नहीं कराते हैं वो भी इसलिए कि इनकी गुनवत्ता बनी रहे दोस्तों कोखरू योग सेक्स सम्बंदित सभी समस्याओं का अचू खिला जै अजमाय हुआ है बहुतों पे अजमाय हुआ है उसका है यह हैं आपकी सिगर बतन की समस्या वीरिय अक बतलापन सौपन दोस दहात गिरना वीरिया में सुक्रवानों की कमी पैसा में कैल्सियम जाना प्रोटीन जानना पिचाब रुक-rुक कराना और पिचाब करने के बाद जलन ओनना और दूबला पन इप यह इस्त्रियों की सफेद पानी की समस्या मावारी के समय जो उनका सरीर दुखता है उसमें यह अचुक काम करती है यह दवा और जो इसे इस दवा गोगरु योग को दो से तीन महीने महीने नियम बंद खाता है उसकी सातो दातुए पुष्ट होती है अगर आपके समस्या साल भर पुणानी है तो आपकी सातो दातुए एक महीने में ही पुष्ट हो जाएंगी इसमें कोई दोराई में नहीं है और अगर समस्या दोसाल पांच साल जितनी कि उतना ही समय दातों पुर्ष टोने में लगेगा है तो आज हमने यह हैं त्यार किया है कि हम कि इसे पार्सल करने वाले हैं जिनोंने हमें पैसे बेजे हुए हैं उनको यह पार्सल किया जा रहा है और जिन्होंने अभी आज और कल में जो पैसे ट्रांसफर हुए है मुझे गोपरु योग के लिए उनको अगले दो दिन के अंदर ये बेज़ा जाएगा तो दोस्तो ये थी